इसके पहले भी हम लोगों ने दो वीडियोस बनाए जहां पर हमने आपको बताया कि अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पे कोई रिकॉर्डिंग करते हैं, चाहे वीडियो है या ऑडियो है या फ़ोटोग्राफ्स हैं, तो क्या भारत के कानून के हिसाब से एडमिट किया जाएगा, कोर्ट में एडमिसिबिलिटी है उसकी या नहीं है। मैंने बताया आप एडमिसिबल कर सकती है कोर्ट अगर आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं या जो भी आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रिकॉर्ड सबमिट कर रहे हैं, चाहे वो वीडियो हैं या ऑडियो हैं या फोटोग्राफ्स हैं या सीसीटीवी कैमरा या स्पाई कैमरास की रिकॉर्डिंग है, वो एडमिट किया जा सकता है। धारा मैंने आपको बताई थी Indian Evidence Act की सेक्शन सिक्सटी फाइव बी। मैंने Indian Evidence Act जहां पर सेक्शन इकसठ में प्रावधानित किया गया है और बताया गया है प्राइमरी और सेकेंडरी एविडेंस कौन से होते हैं उसके बारे में ही बताया। अब हम लोग बात करेंगे कि यदि अगर आप कोर्ट में सेक्शन सिक्सटी बी की सिक्सटी फाइव बी की एप्लीकेशन देते हैं, पैंसठ बी का आवेदन देते हैं और एफिडेविट के साथ में अपने इन एविडेंस को कोर्ट के समक्ष ले जाना चाहते हैं और कहना चाहते हैं कि भाई आप इनके ऊपर फैसला दीजिए, तो कोर्ट क्या करेगी? निश्चित रूप से कोर्ट आपके जो एविडेंस हैं उसको एक्सेप्ट कर सकती है सिक्सटी फाइव बी के हिसाब से इंडियन एविडेंस की जो धारा है। और उसके बाद जो अगला स्टेप होता है वो होता है आपके एविडेंस को फॉरेंसिक लैब भेजने का। फॉरेंसिक लैब इस वजह से भेजा जाता है क्योंकि आपने जो डिटेल कोर्ट में दी है, जो आपने ऑडियो या वीडियो सबमिट किए हैं, फॉरेंसिक लैब जाने के बाद सत्यापित किए जा सकें, वास्तविक स्थिति पता हो सके कि ये सही है या गलत है, इनके साथ कोई छेड़खानी हुई है या नहीं। और फॉरेंसिक जांच की रिपोर्ट आने के बाद ये रिपोर्ट कोर्ट में दी जाती है फॉरेंसिक लैब के द्वारा। ये रिपोर्ट के साथ जो आपने एविडेंस भेजे हैं वो एविडेंस भी वापस आते हैं और फिर उसके बाद कोर्ट डिसाइड करती है कि आखिर इसकी क्या रेलिवेंसी है इस पर्टिकुलर केस में। तो मतलब ये है कि अगर आपने फेसबुक की चैटिंग या कि व्हाट्सएप की चैटिंग या कि आपने जो आपका वीडियो या ऑडियो रिकॉर्ड किया है वो आप कोर्ट में एडमिट तो करा सकते हैं, लेकिन फॉरेंसिक लैब भेजना पड़ेगा। अब इसके बाद हम लोग यह भी बात करते हैं कि अगर पुलिस के द्वारा, जो क्रिमिनल केस में ज़्यादातर देखा जाता है, पुलिस के द्वारा अगर ऑडियो या वीडियो रिकॉर्डिंग को जब्ती किया तो उसका तरीका क्या है, उसका भी एक प्रिस्क्राइब फॉर्म है, उसका भी एक प्रिस्क्राइब प्रोसीजर है। इस प्रोसीजर को हम लोग जानते हैं, इस प्रक्रिया को जानते हैं। सबसे पहले कभी भी पुलिस अगर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को जब्त करती है तो उसे आपको धारा इक्यानवे C R P C nineteen seventy three जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, धारा इक्यानवे का नोटिस देना पड़ेगा।
नोटिस देने के बाद में जो भी चीज़ वो आपसे जब्ती कर रही है, चाहे वो आपका स्पाई डिवाइस हो या सी सी टी वी कैमरा हो या आपका मोबाइल फ़ोन हो, इन सारी चीज़ों को जब्ती करने के, जैसे मैंने आपको बताया सेक्शन इक्यानवे का नोटिस देगी, और जब्ती करने के बाद में ये जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उस व्यक्ति के, जिस व्यक्ति का है उसकी कीमत उसे चुकानी पड़ेगी। किसे? सरकार को, यानी पुलिस को। वो आपको कीमत देगा। सपोज that मैं एक रास्ते से जा रहा था और मैंने एक क्राइम सीन रिकॉर्ड किया जहां पर किसी लड़की के साथ कोई लड़का छेड़खानी कर रहा था। अब उस लड़की ने एक शिकायत रजिस्टर्ड की, कंप्लेन केस फाइल किया पुलिस के सामने, एफ I R register की। अब पुलिस मुझसे, अगर मैंने वो रिकॉर्डिंग की है तो मेरी जब्ती कर सकती है उस मोबाइल फ़ोन की या मेमोरी कार्ड की, और उसे मुझे वो कीमत अदा करनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी। अगर मेरा फ़ोन बीस हज़ार रुपये का है तो पुलिस मुझे बीस हज़ार रुपये पे करके और वो मेरा मोबाइल फ़ोन जब्त कर सकेगी, जिससे मैं दूसरा एक नया मोबाइल फ़ोन ले सकूं और उस जब्त किए गए मोबाइल फ़ोन को कोर्ट की सहमति के बाद फॉरेंसिक लैब टेस्ट के लिए भेजा जा सके। मान लीजिए कि आठ या दस महीने या एक साल के लिए अगर लैब में वो फ़ोन पड़ा रहता है और इस कंडीशन पे जब तक वो केस दो साल तीन साल तक कोर्ट में चलता है, तो क्या मैं बिना मोबाइल फ़ोन के रहूँगा? या कि मोबाइल फ़ोन मुझे दिया तो आज बीस हज़ार की कीमत है, कल को तो पाँच हज़ार की भी नहीं रहेगी। तो इस कंडीशन पे ऐसे नियमों का प्रावधान किया गया है जहां पर पुलिस या सरकार आपको पैसे देगी जितना उसकी वास्तविक कीमत है। अगर किसी दुकान के बाहर सी सी टी वी कैमरा लगे हुए हैं जिसने एक कोई क्राइम पिक्चर को रिकॉर्ड किया, अगर पुलिस को सी सी टी वी की कैमरा की जब्ती करनी है तो जब्ती कर सकती है धारा इक्यानवे सी आर पी सी का नोटिस देने के बाद, लेकिन शर्त यही है कि आपको कीमत चुकानी पड़ेगी, जो भी उसकी कीमत है वो पुलिस आपको अदा करेगी। ये इस वजह से भी ध्यान में रखने वाली बात है क्योंकि इससे आपका नुकसान ना हो और आप सही बात को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करने में हेल्प कर सकें, आप चीज़ों को छुपाएं नहीं। ध्यान रखने वाली इसमें यह भी बात है कि जो कंप्लेनेंट है, अगर जो इसने शिकायत की है, जो शिकायत करता है, अगर ये मोबाइल फ़ोन या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस उसका है तो इस कंडीशन पे उसे ये पैसे नहीं मिलेंगे, उस डिवाइस की कीमत नहीं मिलेगी। या कि जो क्राइम कर रहा व्यक्ति है, जो अक्यूज्ड पर्सन है, जो आरोपी व्यक्ति है, अगर उसने ये सारी चीज़ें की, जैसे सपोज that किसी लड़की का वो रेप कर रहा है और वीडियो बना लिया, या किसी लड़की की गंदी ऑडियो या वीडियो रिकॉर्ड किया और लड़की ने शिकायत कर दी, तो अब जो जब्ती होगी उसके फ़ोन की वो ऐसी गुंजाइश ना रखे कि पुलिस अब उसकी कीमत अदा करेगी, ऐसा नहीं है। आपने अगर कुछ गलत किया है तो पुलिस आपके साथ जब्ती भी कर सकती है और उसकी कीमत अदा नहीं करेगी। लेकिन मैं एक रास्ते से जा रहा था, मैंने देखा कि कोई दूसरा लड़का किसी लड़की के साथ अभद्र तरीके से छेड़खानी कर रहा है, गंदी गालियां दे रहा है या अभद्र व्यवहार कर रहा है, मैंने उसकी रिकॉर्डिंग कर ली। पुलिस अगर मुझसे मेरे मोबाइल फ़ोन की या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की या इक्विपमेंट की जब्ती करती है तो उसकी कीमत मुझे देनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपका मोबाइल फ़ोन जब्त पुलिस ने किया आप रिकॉर्डिंग उस समय पे कर रहे थे, तो पुलिस आपको उसके पैसे नहीं देगी। ये ध्यान में रखने वाली बात है। यदि उस लड़की ने भी उस चीज़ की रिकॉर्डिंग की है जिसके साथ ऐसा हो रहा है, जो कंप्लेनेंट है, जो शिकायत कर रही है, उसे भी पुलिस वो पैसे अदा नहीं करेगी। तो पुलिस की जब्ती का मैंने आपको तरीका बताया, दो चीज़ें ध्यान में रखने वाली, जहां पर पहला C R P C section इक्यानवे criminal procedure code nineteen seventy three जो कानून है उसके तहत पुलिस आपको नोटिस देगी। नोटिस देने के बाद आपसे जब्ती कर सकती है। लेकिन अगर जब्ती किसी थर्ड पर्सन की है जो क्राइम में इन्वॉल्व नहीं है और जो पुलिस को एज एन मदद करने वाला व्यक्ति है, उससे अगर कोई मोबाइल फ़ोन या कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की जब्ती की या सी सी टी वी कैमरा की जब्ती की, तो पुलिस उसकी कीमत अदा करेगी। लेकिन अगर कोई कंप्लेनेंट है उसे कीमत नहीं देगी पुलिस। अगर कोई जो व्यक्ति आरोपी है जिसने ऐसा क्राइम किया है, जिसके अगेंस्ट में एलिगेशंस हैं, उससे भी पुलिस पैसे नहीं देगी। तो हम लोगों ने बात की इंडियन एविडेंस सिक्सटी फाइव बी की और इसके साथ ही पुलिस का जब्ती की क्या प्रक्रिया होगी। आपको वीडियो ये जानकारी कैसी लगी निश्चित रूप से आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स पे। इसके साथ ही अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका अपना चैनल है online legal advice. इसी प्रकार के आपको कानूनी जानकारी और वीडियोज़ निरंतर लगातार मिलती रहेंगी। आप सभी जो कीमती और महत्वपूर्ण समय हमें देते हैं इसके लिए बहुत धन्यवाद। आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए अगर बात करना चाहते हैं तो बात करने के लिए व्हाट्सएप नंबर आपको दिख रहा होगा और इसके साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपॉइंटमेंट लिंक मेंशन है, जहां से अपॉइंटमेंट बुक करके आप अपनी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझे बात कर सकते हैं। आप सभी जो कीमती महत्वपूर्ण समय हमेशा मुझे देते हैं और हमारे इस चैनल को online legal advice को इतना सपोर्ट करते हैं, आप सभी का बहुत।